Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ dietitianneenaseth. तो आज हम बात करेंगे एक और मिलेट की और इसकी रेसिपी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है और जिन लोगों को मिलेट बिल्कुल पसंद नहीं आता है उनके लिए इस तरीके की रेसिपीज़ बहुत ही बेस्ट हैं। क्या होता है ना कि जब हम मिलेट अपनी लाइफ में इंट्रोड्यूस करते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा उसका टेस्ट समझ नहीं आता है, लेकिन अगर हम उस पर इस तरीके के एक्सपेरिमेंट्स करते रहते हैं और डिफरेंट टाइप्स ऑफ रेसिपीज़ बनाते रहते हैं तो हमें बहुत ही ज़्यादा अच्छी भी लगती है और हमें बहुत ज़्यादा वो पसंद आती हैं। तो जब भी आप मिलेट अपनी लाइफ में इंट्रोड्यूस करें तो बहुत स्मॉल क्वांटिटी में इंट्रोड्यूस करें और इस तरीके की रेसिपीज़ को बनाकर ही इंट्रोड्यूस करें। तो मैं जिस मिलेट की आज बात करने वाली हूँ वो है barnyard millet और ये भी एक श्री धान्या मिलेट में से ही एक है। और barnyard millet वो होता है जो समा के राइस हम नवरात्रि में खाते हैं और ये barnyard millet जो है ये अनपॉलिश्ड है और जो समा के राइस हम नवरात्रि में खाते हैं वो पॉलिश्ड होते हैं, इसलिए वो होते हैं वाइट फॉर्म में और ये वाला होता है थोड़ा सा ब्राउन फॉर्म में। barnyard millet की अगर रॉ फॉर्म की बात मैं करूँ तो 25 ग्राम से आपको 75 कैलोरीज मिल जाती है, 1.5 ग्राम आपको प्रोटीन मिल जाता है। इसमें होता है प्रोटीन, आयरन, कैल्शियम, मिनरल्स और B complex vitamin. Barnyard millet जो होता है gluten free होता है, Weightloss के लिए बेस्ट होता है और जिन लोगों को ग्लूटेन एलर्जी होती है, सेलिएक डिजीज होती है, उनके लिए बेस्ट होता है। डायबिटीज़ वालों के लिए बहुत ही बेस्ट है मिलेट्स, साथ में ही ये Weightloss के लिए बेस्ट है और ये कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ वालों के लिए भी बेस्ट है। और इससे हम डिफरेंट टाइप ऑफ रेसिपीज़ बना सकते हैं जैसे कि डोसा, इडली और पैनकेक्स और उत्तपम और मैनी मोर पुलाव एंड खिचड़ी भी। तो barnyard millet को आप बहुत तरीकों से यूज़ कर सकते हैं। मिलेट ना सिर्फ वेट वॉचर्स के लिए बेस्ट है, डायबिटीज़ के साथ साथ ये स्किन की हेल्थ के लिए भी बेस्ट है, अर्थराइटिस वालों के लिए भी अच्छा है, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए भी अच्छा है। तो barnyard millet से आज मैं आपको बनाकर दिखाने वाली हूँ एक इडली की रेसिपी जो बहुत ही ज़्यादा nutritious बनती है और जिसे आप आराम से खा के अपना Weightloss भी कर सकते हैं और अपनी डायबिटीज़ को भी मैनेज कर सकते हैं। इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स लो है तो आपकी जो शुगर है तुरंत स्पाइक नहीं करती है। तो आइए चलते हैं किचन में। तो मैं आपको बनाकर दिखाती हूँ barnyard millet से बनने वाली ये टेस्टी इडली और साथ में ही दूंगी मैं आपको एक चटपटी चटनी। तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा और चैनल को subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा जिससे कि आपको आने वाले सारे वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाए। तो अब चलते हैं किचन में।
Barnyard millet idli बनाने के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ ये अनपॉलिश्ड barnyard millet जो श्री धान्या मिलेट में से एक है और ये है barnyard millet जो पॉलिश वाला है जिसको समा के राइस बोल के हम नवरात्रि में यूज़ करते हैं। दोनों ही सेम है और इसको मैं अनपॉलिश फॉर्म को ही आज यूज़ करने वाली हूँ और इससे मैं बना रही हूँ इडली। तो दो कप मैंने barnyard millet ले लिया है। इसको अच्छे से दो से तीन बार आप धो लीजिएगा और उसके बाद इसको सिक्स टू सेवन आवर्स के लिए या ओवरनाइट आपने रखना है सोक करके। इसमें मैंने एक चम्मच मेथी सीड्स भी डाल दिए हैं। अब मैं ले रही हूँ मूंग की दाल हाफ कप। आप यहाँ पे उड़द की दाल भी यूज़ कर सकते हैं, मूंग की दाल ज़्यादा अच्छी होती है इसलिए मैं मूंग की दाल ले रही हूँ। और इसको भी अच्छे से वॉश करके हमने सोक कर देना है, जैसे हम सेम इडली के बैटर के लिए सोक करते हैं। तो ओवरनाइट सोक करने के बाद अब मैं इसको ग्राइंड कर देती हूँ और इसको हमने ग्राइंड बिल्कुल बहुत ही आ, कम पानी के साथ करना है। तो पहले इसका वाटर डिस्कार्ड कर दूँगी, बहुत ही हमने वाटर कम रखना है, नहीं तो इडली अच्छी नहीं बनेगी। तो इसको हमने अब ग्राइंड करने के लिए स्टार्ट कर दिया है। तो दोनों ही चीज़ों को हम बारी बारी से ग्राइंड कर लेंगे। और ये इडली बहुत ही ज़्यादा nutritious है, gluten free है, वेट वॉचर्स और डायबिटीज़ वालों के लिए बहुत ही बेस्ट है। तो ये देखिए barnyard millet हमने यहाँ पे ग्राइंड कर लिया है, इसको हम बोल में निकाल लेते हैं। अब हम करते हैं मूंग दाल को ग्राइंड इसी सेम जार में। और ये बहुत अच्छा प्रोटीन का सोर्स है मूंग दाल, और barnyard millet में भी बहुत अच्छी मात्रा में प्रोटीन होता है। और ये देखिए हमारी मूंग दाल भी ग्राइंड हो चुकी है। अब दोनों ही मिक्सचर्स को मिक्स करके हमने अच्छे से मिला के इसको ओवरनाइट सोक कर दोबारा से रख देंगे। और इस तरह ओवरनाइट रखने के बाद आपको एक बहुत अच्छा सा फर्मेंटेड मिक्सचर मिल जाएगा और वो बहुत ही अच्छा है आपके गट के लिए और गट फ्रेंडली होता है ये फर्मेंटेशन वाला मिक्सचर। और जब हम फर्मेंट करके चीज़ें बनाते हैं तो बहुत अच्छे से हमारे बॉडी में एब्जॉर्ब होते हैं न्यूट्रिएंट्स। तो इसको मैंने ओवरनाइट रख दिया था और ये प्रोसेस करने में आपको एक दिन पूरा लग जाता है। आप मॉर्निंग में सोक करते हो, फिर ओवरनाइट रखते हो, तब जाके आपको ये अगले दिन बेटर मिल पाता है। तो इसमें मैंने सॉल्ट डाल दिया है बस, और सिंपल सा, और कोई भी चीज़ नहीं डालनी है। और ये इडली बहुत ही अच्छी बनेगी क्योंकि ये ऑलरेडी बहुत अच्छे से फर्मेंट है, तो किसी सोडे या इनो की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब यहाँ पे मैं माइक्रोवेव वाले मोड ले रही हूँ। आप नॉर्मल मोड में 10 से 15 मिनट के लिए इसको स्टीम कर सकते हैं। माइक्रोवेव में ये 2 से 3 मिनट में बन जाती है और माइक्रोवेव में ज़्यादा देर नहीं रखिएगा, नहीं तो सूखी सूखी बनती है। तो माइक्रोवेव में मैंने इसको रखा तो ये 2 मिनट में ही बन गई। और ये मैं इसके लिए साथ में जब तक इडली बन रही है इसमें साथ में जो हम चटनी सर्व करेंगे मैं वो बना देती हूँ। तो ये चटनी के लिए मैंने यहाँ पे ली है उड़द दाल और चना दाल, एक एक बड़ा चम्मच ली है और उसमें मैंने डाल दिया है गार्लिक और चिली और साथ में ही अनियन डाल दिया है। इन सबको बहुत अच्छे से सौते कर लेंगे पहले हम और उसके बाद इसमें टमाटो डाल देंगे और इसको ढककर हम बहुत अच्छे से सॉफ्ट होने तक पकाएंगे और साथ में ही थोड़ा सा सॉल्ट भी ऐड कर देंगे। और इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी सोक्ड रेड चिलीज़। 4 से 5 मैंने रेड चिली को सोक किया है और उससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अब हम इसको कवर कर देंगे और इसको अच्छे से मशी होने तक हमने कवर करके रखना है। तो ये देखिए सभी कुछ बहुत अच्छे से हो चुका है, मशी कंडीशन हो गई है। अब इसको ठंडा करेंगे और ठंडा करके हमने इसको ग्राइंड कर लेना है। ये चटनी जो है साउथ इंडियन जितनी भी चीज़ें हम खाते हैं डोसा इडली उन सबके साथ सर्व की जाती है साउथ में।
इसे कारा चटनी भी कहते हैं और ये रेड चटनी बहुत अच्छे से स्पाइसी होती है, तो हमें बहुत ही अच्छा लगता है इडली और डोसे के साथ इसे खाना। तो इस चटनी को अब मैंने बना लिया है, आप देख सकते हैं सेम कलर आ गया है। और अब इसको हम बाउल में निकाल लेंगे और इसके ऊपर एक बहुत अच्छा सा तड़का लगाएंगे, जिसके लिए मैंने पैन में ऑयल गरम कर लिया है। उसमें डाल दी है राई और एक रेड चिल्ली, थोड़ी सी हींग और करी लीव्स, और इससे इसमें इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और इस चटनी को आप एक हफ्ते तक आराम से फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। और ये जो हमने इडली का बैटर बनाया है, इसको भी आप एक हफ्ते तक फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं और थोड़ा-थोड़ा सा बैटर डेली में यूज़ कर सकते हैं। और बिजी शेड्यूल के लिए ये इडली बिल्कुल परफेक्ट है। तो हमारी इडली बन चुकी है और इसको मैंने दो से तीन बैचेस में बना लिया है और ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है और ये बहुत ही सॉफ्ट बनी है। माइक्रोवेव में टाइम कम लगता है, आप चाहें तो कुकर में स्टीम करके बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा ये अच्छी दिख रही है। और ये इस, इस इडली को खाने के बाद आप बिल्कुल नहीं कहेंगे कि ये आपकी वो नॉर्मल दाल चावल वाली इडली से अलग है कुछ, ये टेस्ट में बिल्कुल सेम है। और ये देख सकते हैं आप बहुत ही सॉफ्ट बनी है और इसको फ्रेश बनाकर ही खाना है आपने। अब मैंने यहाँ इडली पूरी अच्छे से प्लेट में सेट कर दी है और इसके साथ में आप सांभर भी ज़रूर बनाइएगा, आपको बहुत ही अच्छा मील मिल जाएगा एक फुल। और साथ में ही ये लंच और ब्रेकफास्ट के लिए बहुत ही बेस्ट आइडिया है।
तो ये इडली की रेसिपी जो बनी है बहुत ही सॉफ्ट बनी है, बहुत ही टेस्टी है। आप इसका आराम से Weightloss जर्नी में यूज़ कर सकते हैं, डायबिटीज़ वाले यूज़ कर सकते हैं और सभी डिजीज़ कंडीशन वाले इसे यूज़ कर सकते हैं। इसको फर्मेंट करके बनाया है और ये आपके गट के लिए बहुत ही अच्छी है। और साथ में ही जब गट हमारा अच्छा रहता है तो हमारा जो न्यूट्रिशन है वो बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब होता है। तो इस इडली को आप ज़रूर ट्राई करें और मुझे अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। चैनल पे नए हैं तो subscribe कर लीजिए और बहुत टाइम से आप वीडियोस देखते आ रहे हैं तो subscribe नहीं किया है तो अभी तक subscribe कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए जिससे कि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आ जाएं। जल्दी ही मिलती हूँ आपको एक नई रेसिपी के साथ, तो कनेक्टेड रहिएगा।